गुद मॉनिंग मारे चेंग गुद मॉनिंग मारे चेंग गुद मॉनिंग गुद मॉनिंग क्लास 6 में आज हम exercise 1.6 बढ़ रहे हैं उसके पहले कि सारी exercise के question लगए होगे फिर complete हो गए हो गया आसा करते हैं और कोई doubt नहीं रहा होगा क्यूंकि उस में से maximum 50% question मैंने solve करें बाक को ध्यान रखने के लिए कि इस तरह की को स्वल्प करने से पहले सबसे पहले माणी स्टेंड देखिए यह जो हिंदू एरेबिक नंबर वान फा इसको अच्छे से ललगे कि वन से वन होता है फाइब से वी टेन से एक्स एल से 50 और सी हंडेड और दी पाइफंडेड और एम से वन यह बेसिक फ़र्मले याद रखेगा और हां और यहां पर इसे वन से आयो था है टू से डबल लाइड तीन से ट्रिपल लाइड वो से फोर आइड वं भी टैन से एक्स टॉनिटिस एक्सेट थर्टिस एक्सेट ठीक यह basic बात याद रखेगा और क्योंकि यह basic बात याद रखेगा नंबर को कैसे roman number में लिखते है roman number तो हम समधे इस chapter से roman number समधे सारे question आप सौट कर से और हाँ आप पिछले class में भी आप one to hundred का number भी आप जानते है roman number और उसका roman उस बात को आप अच्छे से दिमाग में बठाए रहेगा तो यह basic बात याद कर लिजेगा चाहे बुक में देखके और बुक में नहीं है तो विडियो को मादर से पहुँच करके यह सब formula बेसिक जो है यह लिख लिजेगा और one से hundred तक का भी आप तिशले क्लास में पढ़ें वह बात ध्याने ठीके तो पहले formula यह learn कर लिजेगा तभी आप इस exercise 1.6 के यह सारे question आप कर सकते है तो हम आशा करते हैं आप यह formula learn कर लेंगे बैसे बुक में है तो लिखने कजूरत नहीं है बड़ लेख लेंगा तो अच्छा है और जिनके पास बुक ने वह तो बिल्कुल लिखेंगे क्योंकि वीडियो पहुच करके यह formula क्रूप में पहले इस exercise 1.6 कर लिख लिजेगे क्योंकि मेरा मानना है कि formula याद दोगा तभी आप पुशन कर पाएं और यह सारे नंबर कॉंटी नंबर नंबर इदम जुबा आप याद देखेगा क्योंकि formula लान लेगा तभी आप कुशन तो मैं मानता हूं आप पुशन यह लिख लेंगे लेंगे फिर पर और learn भी कर ले तो चले इसी के साथ मैं मानता हूं कि आप formula लिख लेंगे रोमन नंबर के कैसे नंबर को रोमन रोमन तो अब आप ही सारे कोशन कर चले आए कोशन पर आते हैं 25 को कैसे लिखेंगे देखे एक्स ट्वेंटी भी से 5 होता है यह आप लर्ण कर लिजेगा क्योंकि यह सब बात 41 42 42 का क्या होगा एक्सल से होता है 40 और 1 1 2 तो 42 इस ततर नंबर को रोमन नंबर में लिखना है सी पार्ट तक मैंने करा देखेंगे बाकि डी या पार्ट हो मग रहेंगे का लिजेए कोशन नंबर 2 में पढ़ते हैं राइट हिंदू और एभीक नंबर मलब कोशन नंबर 2 मे यह दिया है आपको यह लिखना है तो देखे XL से क्या होता है 40 IX उतना 9 तो 49 DC XS से क्या होता है 720 ड्स होता है 500 C से 100 100 200 500 500 200 700 XS 10 10 10 20 720 DC D से 500 C से 100 100 200 300 तो सी पार्ट तक कर दिया है बाकी से इसे तरह हो में कर दिया को सिन नबर थर गर मैं जफा लिए डी सी एक्सल्ब डी से होता है 500 एक्सल्ब से होता है 40 और 40 और 5 545 तो उसके सामने लिखेंगे तो यह गलत दिया है बुक में 998 होगा तो मैं सही लिख दिया है आप सही लिखेंगा वैसे बुक में यह दिया है तो वैसे मैचिंग के मैचीं लिखेंगे लेकिन उसके जगा सही लिखे है 990 यह बुक में आप यह दिया है तो मैं लिखेंगा द correction और हम मैकीक चारा सामने लिखें चारा पर निके लाइन खीचके करें जैसे करें सही का सही से है डिंता कोशन आप फेर कम्पलेट कर लिजेगा और कोई विड़ाइब होगा तो आप प्रसे ने फॉट्टी है वह मक कर लेंगे सेम तो से से में और जिनके पास वह तो गसे लगाएंगे जिनके पास बुक नहीं है वो तो डिफिनिटली लिखेंगे यह बेसिक फॉर्मले लान कर लेज़ेगा तब ही आप एक कोश्चन लगा पाएंगे और जिनके पास बुक है मैं उनके लिखने के जूरत नहीं बट लिख लेंगे तो बहुत अची बात है चले जिनके पास बुक नहीं लिख लेने का क्योंकि बेसिक फॉर्मले तो देखें एक सब्सक्राइब 1.1 में 161.6 मेंने स्टार्ट किया ए बीसी पार्ट मेंने कर लिजेगा इसे तरह कोश्चन में थार्ड में मैचिंग में ए बीसी कर रहा दे इसे डी एफ मैचिंग कर करेंगे एडवांस ओमक दे लगाईगा कालाईंक कोसी नहीं आएगा तो कोई बादने मैं तो स्टार्ट करूंगा आप से मिलूंगा तो इससे साथ क्ला पार्ट पार्ट कर लिजेगा कोई डाड़ होगा तो पसनिवार्ट सपी कमेंट करके पूछ सकते हैं और अगर ने त जिनके पास बूख है वो बूख से कोशन लगाएंगे और जिनके पास बूख ने वीडियो पहुंच करके कोशन राइट के कोशन सब्सक्राइब करें तो कल हम आपसे जब भी मिलेंगे कोशन नमर फॉर फाइब स्टार्ट करें okay my friends so good morning once again we shall see you tomorrow and join